Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे डेट और मंथ पे बेस्ड PUZZLE. ठीक है, डेट और मंथ पे बेस्ड PUZZLE. अब डेट और मंथ पे बेस्ड PUZZLE कैसे पूछी जाती है, ये हमेशा पूछा जाता है प्री एग्ज़ाम में। ठीक है, अगर बैंक की बात करूँ तो पीओ और क्लर्क दोनों एग्ज़ाम में पूछा जाता है। ठीक है, कितने मार्क्स का पूछा जाता है? फाइव मार्क्स का पूछा जाता है। ठीक है, ये पूछा जाएगा किस तरीके से पूछा जाता है, ये पूछा जाता है। मान लो इसमें आपको कोई दो डेट दे दी, ठीक है, डेट कौन कोई सी भी डेट दे सकती है। मान लो आठ और पंद्रह ऐसे दो डेट दे दिया इसने, ठीक है, उस पर ये चार महीने दे देगा। ठीक है, मान लो क्या क्या महीने दे दिया इसने, दे दिया अगस्त, ठीक है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ऐसे कुछ भी चार महीने ये दे दिया। ठीक है, और ये दो डेट दे दिया। ठीक है, उसके हिसाब से ये जैसे जैसा बोलते जाएगा उस हिसाब से हमें क्या करना रहता है, PUZZLE को सॉल्व करने की हम कोशिश करते हैं। ठीक है, मैं आपको अब लेके चलती हूँ क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन से आप लोग को बेहतर समझ आएगा कि किस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा क्वेश्चन को पढ़ना हम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, eight persons P Q R S T U V N W, ठीक है, ये क्या आठ व्यक्ति है। Attend meetings on different months of this year. ठीक है, वो क्या है, एक साल के अलग अलग महीनों पे क्या करते हैं, मीटिंग अटेंड करते हैं। ठीक है, कौन कौन से महीने दिए हुए हैं इसने, जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल। ठीक है, इसने क्या किया, चार महीने दिए हुए हैं। ठीक है, क्या बोल रहा है, such that not more than two persons attend their meeting in each of the months. ठीक है, बोल रहा है कि दो से ज़्यादा व्यक्ति क्या है, हर महीने में मीटिंग अटेंड नहीं करते हैं। ठीक है, दो से ज़्यादा मतलब देखो आठ व्यक्ति हैं टोटल, तो जनवरी में दो, फरवरी में दो, मार्च में दो और अप्रैल में दो। ठीक है, हर महीने में दो दो व्यक्ति अटेंड करते हैं, दो से ज़्यादा व्यक्ति नहीं करते हैं। ठीक है, और क्या बोल रहा है, meetings can be held on either fourth और फिफ्थ डे ऑफ मंथ, मतलब महीने के चौथे या पाँचवें दिन, मतलब या तो चार तारीख को या तो पाँच तारीख को होता है। ठीक है, चार और पाँच तारीख को क्या होती है, मीटिंग होती है। देखो अब दो व्यक्ति हैं और चार और पाँच को होनी है, हर महीने की चार तारीख को और पाँच तारीख को। ठीक है, चार पाँच, मार्च में भी चार पाँच, अप्रैल में भी चार पाँच। ठीक है, क्या बोल रहा है, no two meetings can be held on the same day, मतलब एक ही दिन में दो मीटिंग नहीं होनी, जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल। ठीक है, ये चार महीने मीटिंग होनी है। और एक देखो, जनवरी है, फरवरी है, मार्च है और अप्रैल है, ये चार महीने मीटिंग होनी है। अब बोल रहा है कि हर महीने कितनी कितनी मीटिंग होगी, दो दो व्यक्ति हर महीने अटेंड करेंगे, और वो भी उसमें से भी एक व्यक्ति चार को, एक व्यक्ति पाँच को, इसमें भी एक व्यक्ति चार, एक व्यक्ति पाँच, मतलब चार जनवरी और पाँच जनवरी को मीटिंग होगी, ठीक है। उसके बाद चार फरवरी और पाँच फरवरी को मीटिंग होगी, उसके बाद चार मार्च और पाँच मार्च को, उसके बाद चार अप्रैल और पाँच अप्रैल को। तो अब मैं इसे कैसे लिखूंगी, मैं लिखूंगी सबसे पहले चार पाँच, ठीक है, चार पाँच चार पाँच चार और पाँच। अब यहाँ पे ये चार जनवरी पाँच जनवरी, ठीक है, चार फरवरी पाँच फरवरी, चार मार्च पाँच मार्च, चार अप्रैल पाँच अप्रैल, ठीक है। ये क्या हो गया, हमने इसको ऐसे फिक्स कर लिया। अब हम जमाएंगे कैसे, बिल्कुल इसी हिसाब से ऐसे यहाँ पे हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये समझ में आना किस तरीके से लिखना है। ऊपर जो चार पांच आपको फर्स्ट पैरा पे जो लाइन दिख रही है उसका मतलब समझ में आएगा, सिर्फ इतना ही है, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम अपनी इन्फॉर्मेशन को। क्या बोल रहा है, we attends meeting immediate before you, you के तुरंत पहले वी है, ठीक है, तो वी यू ऐसे ही जमेंगे, ठीक है, क्योंकि इसने बोल दिया इमीडिएट, ठीक है। We attends meeting immediate before you, you के तुरंत पहले कौन है, वी है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि equal number of meetings are between W and U as they are between W and S, मतलब डब्लू और यू के बीच में, डब्लू और यू के बीच में जितने लोग हैं, जितनी मीटिंग होती है इनके बीच में, उतनी ही किस, किसके बीच में होती है, डब्लू और एस के बीच में, ठीक है। हमें नहीं पता कितनी होती है, इसलिए मैंने ऐसे कुछ बना लिया, ठीक है। मतलब डब्लू और यू के बीच में जितनी मीटिंग होगी उतनी डब्लू और एस के बीच में आना है। मान लो डब्लू यहाँ पे है, मैंने लिखा यू यहाँ पे, तो यू और डब्लू के बीच में एक है, मतलब डब्लू और एस के बीच में भी एक आएगा, ऐसा बोल रहा है, ठीक है। दो रहेगा तो दो आएगा, ठीक है। इसके कहने का मतलब समझ में आ गया ना, इस तरीके से ये कहना चाह रहा है, ठीक है। अब पढ़ते हैं आगे। T attends meeting in a month which has less than thirty days, ठीक है। अब बोल रहा है टी कौन से महीने में अटेंड करता है मीटिंग, जिसमें क्या है, तीस से कम दिन है, ठीक है, तीस से कम दिन है, तो तीस से कम दिन किस में होंगे, फरवरी में, ठीक है, ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन, ठीक है, फरवरी में ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन, तो तीस से कम कौन सा हुआ, फरवरी। तो टी कहाँ आ जाएगा, या तो चार फरवरी को या तो पाँच फरवरी को, ठीक है, हमने लिख लिया चार और पाँच पे, ठीक है, ये समझ में आया। अब क्या बोल रहा है आगे, only one person attends meeting between T और डब्लू। अब देखो टी और डब्लू के बीच एक ही बंदा, ठीक है, एक ही बंदा आना है, टी और डब्लू के बीच एक ही मीटिंग होती है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, R attends meeting in March. अब आर कहाँ पे आएगा, आर आएगा मार्च में, ठीक है, हमने लिख लिया आर आएगा मार्च में, ठीक है। और क्या बोल रहा है, P attends meeting on even day of a month having thirty days. Thirty days के थर्टी डेज़ के इवन वाले पे होता है, ठीक है। थर्टी डेज़ के इवन मतलब अब थर्टी डेज़ किसमें होता है, जनवरी में कितने होते हैं, इकतीस, ठीक है। जनवरी में कितने आ जाते हैं, इकतीस, मतलब जनवरी पे आना नहीं। फरवरी में अट्ठाईस, फरवरी पे आना नहीं। मार्च में इकतीस, मार्च पे आना नहीं, तो डेफिनेटली किसमें आएगा, अप्रैल, क्योंकि अप्रैल में कितने दिन होते हैं, तीस दिन, ठीक है। अब चार अप्रैल को आएगा कि पाँच अप्रैल को आएगा, तो इसने बोल रखा है P attends meeting on even day, मतलब सम संख्या, सम मतलब चार अप्रैल, चार अप्रैल को कौन करता है, पी अटेंड करता है मीटिंग, ठीक है। हमने लिख लिया चार अप्रैल को पी अटेंड करता है, ठीक है, ये हो गया हमारा। अब देखो इन्फॉर्मेशन हमने पूरा पढ़ लिया, ठीक है। इन्फॉर्मेशन से हमें जो इन्फॉर्मेशन मिली उस हिसाब से ये इन्फॉर्मेशन को हमने नोट कर लिया, ठीक है। अब हमें क्वेश्चन से मतलब नहीं है, ठीक है। अब हम इससे अरेंज करने की कोशिश करेंगे। अब देखो सबसे पहले टी और डब्लू दिख रहा है मुझे, टी और डब्लू, ठीक है। एक मिनट, हाँ देखो टी और डब्लू दिख रहा है। अब देखो टी यहाँ पे है तो डब्लू या तो यहाँ पे आएगा या तो यहाँ पे आएगा, ठीक है। टी यहाँ पे है, टी यहाँ पे है तो डब्लू या तो यहाँ पे आएगा या तो यहाँ पे आएगा, ठीक है। टी और डब्लू में एक लोग थे, हमने कर लिया टी और डब्लू में एक लोग हैं, ये इन्फॉर्मेशन हमारी यूज़ हो चुकी है, ठीक है। अब देखो डब्लू और यू में उतने लोग हैं जितने डब्लू और एस में हैं। डब्लू अगर मैं यहाँ पे लूँ तो डब्लू और यू में यू नीचे आएगा तो एस ऊपर आना चाहिए, एस एस नीचे आएगा तो यू ऊपर आना चाहिए, पर डब्लू तो सबसे ऊपर है तो इससे बरोबर आ सकते हैं कि यू और एस ऊपर नीचे नहीं, मतलब डब्लू यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है, डब्लू यहाँ पे नहीं आएगा, तो डब्लू डेफिनेटली कहाँ पे आएगा, यहाँ पे, ठीक है, ये फिक्स हो गया। अब देखो वैसे ही डब्लू क्या रहेगा, देखो डब्लू अगर यहाँ पे लेंगे हम डब्लू तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे लेंगे तो डब्लू क्या हो जाएगा, यहाँ पे एस यू ऐसे ऊपर के लिए जगह बचेगी क्या, नहीं, तो डब्लू यहाँ पे आ सकता है क्या, नहीं, तो डब्लू डेफिनेटली कहाँ पे आएगा, नीचे पे, ठीक है। डब्लू का ये हमारा फिक्स हो चुका है, ठीक है। अब डब्लू और यू में जितने लोग हैं डब्लू और एस में भी उतने ही लोग हैं, ठीक है। ये रहा आर कहाँ है, मार्च में, मार्च यहाँ चार मार्च को डब्लू है तो पाँच मार्च को आर, पाँच मार्च को डब्लू है तो चार मार्च को आर, ठीक है, ये भी हमारा फिक्स हो गया। अब क्या बचा, देखो इतना हो गया। अब क्या बचा, वी के जस्ट नीचे यू आएगा, ऊपर ये वाले पहले वाले डायग्राम में वी यू के लिए एक ही प्लेस बची, वी यहाँ पे तो यू यहाँ पे, ठीक है, वी यहाँ पे तो यू यहाँ पे, ठीक, पहले वाले में। दूसरे वाले में, दूसरे वाले में वी यू या फिर वी और यू ऐसे ही बन सकते हैं। नीचे पे तो सिर्फ एक ही जगह खाली, जबकि चाहिए हमें वी यू दोनों के लिए। अब देखो डब्लू और यू में दो लोग हैं तो डब्लू एस के लिए नीचे पे दो जगह बची क्या, नहीं, तो ये वाली इन्फॉर्मेशन क्या करेगी, इसको सेटिस्फाई नहीं कर रही, मतलब यू यहाँ पे आना नहीं, ठीक है, यू यहाँ पे आना नहीं। अब अगर मैं डब्लू और यू तीन लोग यहाँ पे ले लूँ तो फिर नीचे तीन प्लेस बची क्या? नहीं, तो यू यहाँ पे अभी आएगा क्या? नहीं, मतलब ये वाला डायग्राम क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। क्यों गलत हुआ समझ में आया ना, क्यों गलत हुआ? क्योंकि हमें डब्लू और यू में उतने ही लोग चाहिए जितने डब्लू और एस में चाहिए। डब्लू और यू में एक है तो डब्लू और एस में भी एक होना चाहिए। डब्लू और यू में दो हैं तो डब्लू और एस में भी दो होना चाहिए। डब्लू और यू में तीन है तो डब्लू और एस में भी तीन होना चाहिए, ठीक है। तो ये वाला क्या हो गया हमारा इन्फॉर्मेशन, जो सेकंड वाला डायग्राम था वो क्या कर रहा था, इस इन्फॉर्मेशन को फॉलो नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से ये क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। अब देखो डब्लू और यू में दो लोग, तो डब्लू और एस में दो लोग आ रहे हैं बिल्कुल, ठीक है। डब्लू और एस में दो लोग, तो ये वाली इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो गई, वी यू भी यूज़ हो गया, ठीक है। अब बचा कौन सा व्यक्ति, पी क्यू, क्यू बचा है तो क्यू कहाँ पे फिक्स हो गया, यहाँ पे, ठीक है। V U T Q W R P और एस, ऐसे ये क्या हो गए, अरेंज हो चुके हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने इसे सॉल्व किया, ठीक है। क्या किया, सबसे पहले हमने इन्फॉर्मेशन लिखी, ठीक है, उसे नोट कर लिया और जिस जो जो इन्फॉर्मेशन फिक्स थी उसको हमने यहाँ पे फिक्स कर दिया, ठीक है। उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन बची थी उसके अकॉर्डिंग हमने इसको अरेंज करने की कोशिश करी, ठीक है। इस टाइप वाले डायग्राम में ये वाला समझ में आना, इस टाइप वाला जब भी हम सॉल्व करते हैं हमें एक बात कौन सी ध्यान देनी पड़ती है, ये वाली डब्लू और यू और डब्लू और एस, ये वाला जो आपको पॉइंट दिया रहेगा ये क्या रहता है, हमें हमारा कीवर्ड रहता है, इसी से हमारा क्या रहता है, क्वेश्चन सॉल्व होना लिखा रहता है। डब्लू और यू के बीच जितने लोग हैं उतने ही डब्लू और एस के बीच हैं। इस इन्फॉर्मेशन से हमारा क्या हो गया, हमने अरेंज करके देखा और हमारा क्या हो गया, एक डायग्राम कंफर्म आ गया, बाकी कैंसिल हो गया, ठीक है। तो ये समझ में आया ना। तो जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आएगा आप इसी तरीके से लेके चलेंगे और मैंने जैसे जैसे किया था आप भी बिल्कुल वैसे वैसे सॉल्व करते हुए चलेंगे, ठीक है। आई बात समझ में। अब चलते हैं हम अपने इसी तरीके के एक दूसरे क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये रहा, ठीक है। ये पहले क्वेश्चन से थोड़ा सा अलग दिखेगा इसमें आपको, ठीक है। तो चलिए इसको भी हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्या लिखा हुआ है, eight employees will have to take the leave in the months of May, August, October and November, ठीक है। अब यहाँ पे आठ एम्प्लॉय हैं, इसने अभी एम्प्लॉय का नाम नहीं बताया, ठीक है। क्या बोल रहा है कि ये क्या है, मई, अगस्त, अक्टूबर और नवंबर में छुट्टी लेते हैं, ठीक है। In each month they will take a leave on their either sixteenth और ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे कौन कौन सी तारीख को, पिछले में वो चार पाँच तारीख को ले रहे थे, इसमें सोलह तारीख और पच्चीस तारीख दो दिन लेते हैं, ठीक है। Not more than two employees will take a leave on the same months, ठीक है, मतलब हर महीने दो दो लोग लेते हैं, दो से ज़्यादा नहीं लेते हैं छुट्टी, ठीक है। Only one employee will take a leave on each day, sixteen को एक, पच्चीस को एक, ठीक है। फिर अगले महीने सिक्सटीन को एक, पच्चीस को एक, ठीक है। तो उसी तरीके से हम इसे भी लिख लेते हैं। क्या क्या लिखेंगे, सबसे पहले मई, ठीक है, उसके बाद मई कौन कौन सी तारीख, सोलह और पच्चीस, वैसे ही सोलह पच्चीस, सोलह पच्चीस, सोलह पच्चीस, ठीक है। कौन कौन सा महीना है, मई हो गया, अगस्त, ठीक है, ए यू जी लिख लिया हमने अगस्त, अक्टूबर ओ सी टी लिख लिया अक्टूबर, ठीक है, नवंबर एन ओ वी लिख लिया नवंबर, ठीक है, ये हो गया हमारा। अब क्या देखो, अब इन्फॉर्मेशन दूसरे पैरा से स्टार्ट कर दिया इसने इन्फॉर्मेशन देना, ठीक है। अब हम इन्फॉर्मेशन नोट करेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। क्या बोला, two persons will take a leave between J और एम। अब ये बोल रहा है कि जे और एम के बीच में दो व्यक्ति हैं, ठीक है, हमने लिख लिया जे एम में दो व्यक्ति हैं। K will take a leave one of the days after L, L के नीचे ही कहीं पे कौन है, के है, ठीक है। के क्या है, एल के बाद ही कहीं पे छुट्टी लेता है, ठीक है। Two persons will take a leave between I and O, अब आई और ओ में दो व्यक्ति छुट्टी लेते हैं, ठीक है। और क्या बोल रहा है, only one person will take a leave between I और एम, आई और एम में एक व्यक्ति छुट्टी लेता है, ठीक है। नाइदर के नॉर एल, मतलब ना ही के और ना ही L will take a leave on पच्चीस, मतलब के और एल पच्चीस को नहीं लेते हैं, मतलब कब लेंगे, सोलह को, ठीक है। और क्या बोल रहा है, ये हो गया पच्चीस of the any of the given months, ठीक है। Only one person will take a leave before N, N के पहले केवल एक व्यक्ति है बोल रहा है, तो एन कहाँ पे आ जाएगा, दूसरे नंबर पे, ठीक है। एन कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे एन के पहले केवल एक व्यक्ति आया, ठीक है। एन आ गया पच्चीस मई को, फिक्स है ये, एन पच्चीस मई को फिक्स हो चुका है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, more than three persons will take a leave between N और एच। एन और एच के बीच तीन से ज़्यादा व्यक्ति, मतलब पी पहला व्यक्ति ऊपर तो आ नहीं सकता क्योंकि एक ही जगह है, ठीक है, तो नीचे कैसे आ जाएगा, तीन से ज़्यादा मतलब एक दो तीन तो है ही, तीन से ज़्यादा होना चाहिए, मतलब चार हो सकता है, तो एच यहाँ पे आ गया, ठीक है। एन यहाँ पे ली, एक दो तीन चार पाँच हो सकता है, तीन से तो ज़्यादा ही है ना, चार लो चाहे पाँच लो, पाँच हो सकता है, तो एच यहाँ पे आ गया, ठीक है। मतलब दो तरीके से इसमें हमारे डायग्राम बन सकते हैं, ठीक है, दो तरीके से ऐसे बन सकता है। और क्या बोल रहा है, only one person will take leave between H और ओ। अब ये बोल रहा है कि एच और ओ के बीच में एक व्यक्ति है, ठीक है। अब देखो एच पता है, एच से नीचे तो जगह नहीं, तो ऊपर एक प्लेस छोड़ के ओ आ गया, ठीक है, ये समझ में आया। क्या बोल रहा है देखो, एच यहाँ पे आया तो ओ यहाँ पे आ गया, ठीक है। दो तरीके से अभी हमने बना लिया, ये वाली इन्फॉर्मेशन यूज़ हो गई। अब देखो दूसरी इन्फॉर्मेशन कौन सी यूज़ कर सकती हूँ मैं, दूसरी इन्फॉर्मेशन कौन सी यूज़ करूँगी। देखो आई और ओ के बीच में दो लोग हैं, ओ यहाँ पे है तो नीचे जगह है क्या आई के लिए, नहीं, तो एक दो आई यहाँ पे, ठीक है। ओ यहाँ पे एक दो आई यहाँ पे भी आ सकता है, एक दो आई वहाँ पे नहीं आ सकता, ठीक है। तो आई कहाँ पे, पहले वाले डायग्राम में ओ के नीचे आई आ गया, दूसरे वाले डायग्राम में ओ के ऊपर आई आ गया, ठीक है। तो ये वाली इन्फॉर्मेशन भी हमारी यूज़ हो गई।
अब देखो ये हो गया आई और एम में एक व्यक्ति, ठीक है, आई यहाँ पे है, एक बार एम लिख लेते हैं यहाँ पे, एक बार एम आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, एक बार एम आई, ये वाले डायग्राम में तो केवल एम यहीं पे आएगा, पहले वाले में एक ही प्लेस है तो यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब देखो एम और जे में दो व्यक्ति हैं, ठीक है, एम यहाँ पे है तो जे में दो व्यक्ति यहाँ पे आ जाएंगे, जे यहाँ पे, ठीक है। ये वाला डायग्राम में कैसे करेंगे हम, देखो एम यहाँ पे लिया मैंने, ठीक है, एक बार एम को हम वहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे ले लिए तो एम और जे में दो व्यक्ति, ठीक है। एन यहाँ पे लूँ, आई यहाँ पे लूँ, ओ यहाँ पे लूँ, एच यहाँ पे लूँ, ठीक है। आई और एम में एक व्यक्ति थे, यहाँ पे आ गया। अब एम और जे में एक दो ऊपर भी नहीं आना, एक दो नीचे भी नहीं आना, तो एम यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है, एम वहाँ पे नहीं आया। एम कहाँ पे फिक्स हो गया ये समझ में आया ना, एम यहाँ पे फिक्स हो गया, ठीक है, ये वाली इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो गई, ठीक। अब देखो एल के नीचे ही के है, एल के नीचे ही के है, ठीक है, एल के नीचे ही के है। आई और एम में एक व्यक्ति था, ये यूज़ हो गया। अब देखो दो डायग्राम आ गया, इन्फॉर्मेशन एक बची, इस इन्फॉर्मेशन से अब एक डायग्राम कैंसिल होगा, एक डायग्राम सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। के और एल सोलह को आने हैं, ठीक है, ये एल सोलह को है, के सोलह को है, मतलब ये वाला डायग्राम क्या है, सही है, ठीक है। यहाँ पे एल सोलह को है पर के क्या है, पच्चीस को है। देखो के पच्चीस को आना नहीं है, मतलब ये वाला डायग्राम क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। तो फिक्स कौन सा हुआ, जो सेकंड वाला डायग्राम, ठीक है। सेकंड वाला डायग्राम क्या हो गया हमारा, फिक्स हो गया। ये वाला क्या आ गया, गलत, क्योंकि के इसमें पच्चीस को आ गया, ठीक है, के क्या आ गया इसमें पच्चीस को। तो हमारी अरेंजमेंट कैसे हुई, हमारा PUZZLE कैसे सॉल्व हुआ, M N I J L O K H, ठीक है। ये क्या था हमारा PUZZLE सॉल्व हो चुका है, ठीक है। हमने क्या किया, कुछ भी बिल्कुल नहीं किया। हमने क्या किया, सबसे पहले इन्फॉर्मेशन लिखी, जो इन्फॉर्मेशन फिक्स थी उसे हमने फिक्स कर लिया, ठीक है। फिर जो इन्फॉर्मेशन बचती उससे हम कनेक्ट करते हुए क्या करेंगे, अपना कनेक्ट करते हुए सारी इन्फॉर्मेशन को सेटिस्फाई करवा के अपनी PUZZLE सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। बिल्कुल जैसे जैसा बोलते जाएगा वैसा वैसा करेंगे, ठीक है। आज का सेशन हम यहाँ पे एंड अप करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये क्लास आप लोगों को समझ में आई होगी। अब जब जब भी एग्जाम में डेट और मंथ से रिलेटेड आएगा PUZZLE तो आप उसे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। PUZZLE की मैं दो क्लास और लूँगी, एक क्लास में हम पढ़ेंगे ईयर वाले और एक क्लास में हम पढ़ेंगे ब्लड रिलेशन से रिलेटेड PUZZLE, ठीक है। PUZZLE की दो क्लास और लेंगे, पहला ईयर वाला, दूसरा ब्लड रिलेशन वाला, ठीक है। उसके बाद हमारा एक चैप्टर और बचेगा, वो रहेगा डेटा सफिशिएंसी का, ठीक है। तीन चैप्टर, तीन क्लास और चलेगी, उसके बाद हमारा Reasoning का पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तीन क्लास और बची Reasoning की और बाकी सब क्या हो गया हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने सारे वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसे जाकर देख लेना, ठीक है। स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक की सारी वीडियो आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो क्लास को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.